देखिए YouTube पर आज भी जो लोग आते हैं या लोग जो काम कर रहे हैं उनके दिमाग में एक बहुत बड़ा कंफ्यूजन है कि यार हम शॉर्ट पे काम करें या फिर Long Video पे काम करें, क्या शॉर्ट्स का कोई फ्यूचर है या फिर इसमें कभी अर्निंग होगी ही नहीं। तो इसका जो जवाब है ये एक्चुअल में अभी कुछ दिन पहले मैं गूगल की ऑफिस में गया था, वहां पे हमारी ट्रेनिंग थी, वहां पे मुझे मिला और मैं आपके सामने बताने जा रहा हूं, इससे आपका कंफ्यूजन क्लियर हो जाएगा और फ्यूचर में क्या होने वाला है उसकी भी आपको एक झलक इस वीडियो में देखने को मिलेगी। तो एज ए क्रिएटर ये वीडियो आपको काफी हेल्प करेगी, तो आप वीडियो को अभी से लाइक शेयर कर दीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि ऐसे कंटेंट मैं आपके लिए बनाता रहता हूं। तो देखिए Long Video की जहां तक बात है तो सिंपल सी बात है, Long Video लोग इसलिए बनाना पसंद करते हैं, एक तो इसका वॉच टाइम काउंट हो जाता है, ये मोनेटाइज हो जाता है, इसमें पैसे भी अच्छे बनते हैं क्योंकि ऐड आते हैं। अगर आठ मिनट से ज्यादा बड़ी वीडियो बन गई तो हम मल्टीपल ऐड लगा के काफी सारा पैसा कमा सकते हैं। इसमें स्पॉन्सरशिप मिल जाती है, वहां से भी आप जो है पैसा यहाँ पे कमा सकते हैं। तो इसलिए लोग Long Video बनाने में इंटरेस्टेड रहते हैं। अब जब ये शॉर्ट वीडियो आया तो लोग पहले तो शॉर्ट्स बहुत बनाने लगे, लेकिन बाद में जैसे मोनेटाइजेशन आया तो जो मोनेटाइजेशन था इनका वो फुस्सी बम निकला, यानी जितना ज्यादा एक्सपेक्टेशन था उस पर वो खरा नहीं उतरा, थोड़ा पैसा आज भी कम मिल रहा है, तो लोगों को लगा यार फिर शॉर्ट्स बनाने ही क्यों है। लेकिन यहीं पर हम गलती कर रहे हैं। देखिए सिंपल सी बात है, मैं आपको एक चीज समझा दूं, आपको यह सोचना पड़ेगा कि शॉर्ट्स आया ही क्यों, YouTube को क्या जरूरत पड़ी शॉर्ट्स लाने की। तो सिंपल सी बात है भाई कि दो तरह के आज फॉर्मेट में वीडियोस देखी जा रही है, लॉन्ग फॉर्मेट में और शॉर्ट फॉर्मेट में। और अगर आप नंबर्स की बात करें तो आप किसी भी सोशल मीडिया को देख लें, जो शॉर्ट फॉर्म वाली वीडियो यानी कि जो वीडियो शॉर्ट वीडियो है उन पर ज्यादा व्यूज आते हैं। चाहे जब टिकटॉक था जब आप देख सकते हैं तो उस पर रीच ज्यादा थी, इंस्टाग्राम की रील रीच बहुत ज्यादा है और शॉर्ट्स पर भी रीच बहुत ज्यादा है, क्योंकि कम टाइम में एक ऑडियंस ज्यादा वीडियो देख लेती है। अब जितनी ज्यादा ऑडियंस वीडियो कंज्यूम करेगी रीच ज्यादा होगी। बट क्या हमें सिर्फ रीच के लिए ही काम करना है? नहीं भाई, मोनेटाइज भी होता है, हाँ पैसे कम मिलते हैं। तो इसमें एक सिंपल सी बात है, फ्यूचर में क्या होने वाला है। तो देखिए एक चीज तो क्लियर है कि आज से पहले अगर बात करें तो शॉर्ट वीडियो नहीं थी, कुछ सालों पहले सिर्फ Long Video ही चला करती थी, लेकिन आज मल्टी फॉर्मेट की वीडियो लोग देखना पसंद कर रहे हैं। तो आप ये देखिए कि जो एडवर्टाइजर है वो अभी Long Video पर ज्यादा एडवर्टीजमेंट लगा रहा है, ज्यादा पैसे लगा रहा है, तो Long Video में हमें ज्यादा कमाई हो रही है। क्योंकि Long Video की जहां तक बात है, Long Video पंद्रह साल से एग्जिस्ट करती है, तो ये काफी पुराना फॉर्मेट हो गया और इस पे काफी एडवर्टाइजर फ्रेंडली हो गए एडवर्टाइज देने के लिए। शॉर्ट्स अभी रिसेंटली मोनेटाइज हुआ है, थोड़ा ही टाइम हुआ है। तो अब क्या है कि YouTube ने भी जब शॉर्ट्स निकाला है तो आपने देखा जब YouTube ने शॉर्ट्स लॉन्च किया था तो खुद से फंड दिया था, काफी पैसा YouTube ने खर्च कर दिया। हालांकि वो फंड ज्यादा मिलता था जो आप मोनेटाइजेशन से कमा रहे हो उससे बहुत ज्यादा मिलता था, लेकिन YouTube ने इतनी बड़ी प्लानिंग करी तो ऐसे ही तो नहीं करी है। तो YouTube की जो सेल्स टीम है वो भी एडवर्टाइजर के पीछे लगी हुई है, एडवर्टाइजर को कन्विंस कर रही है कि एक शॉर्ट फॉर्मेट है, इस पर भी एडवर्टाइजर आने वाले टाइम में ज्यादा आएंगे, क्योंकि लॉन्ग फॉर्मेट काफी पुराना हो गया, पंद्रह साल हो गई, और शॉर्ट फॉर्मेट अभी आया है। तो आने वाले टाइम में शॉर्ट फॉर्मेट पे क्या होगा कि मोनेटाइजेशन का जो एडवर्टाइजर है वो भी ज्यादा आएंगे, उसका पैसा भी बढ़ेगा। तो सिंपल सी बात है, जो शॉर्ट्स बना रहा होगा उसको पैसा मिलेगा। इसके अलावा बात करें अगर ये सुपर थैंक्स वगैरह की, तो ये तो आपको Long Video पे भी मिल जाता है और शॉर्ट वीडियो पे भी मिल जाता है। स्पॉन्सरशिप की जहां तक बात है तो हाँ, Long Video पे स्पॉन्सर मिलते हैं, लेकिन अभी आप देखेंगे कि कुछ एडवर्टाइजर शॉर्ट्स की भी डिमांड करने लगे हैं कि भैया स्पॉन्सरशिप हम दे रहे हैं लेकिन आपको शॉर्ट्स बनाना पड़ेगा। तो ये धीरे धीरे संख्या बढ़ेगी, जैसे जैसे शॉर्ट्स पुराना होगा इन एडवर्टाइजर की संख्या भी बढ़ेगी। और सिंपल सी बात है, YouTube हो या क्रिएटर, हमें तो पैसा सिर्फ और सिर्फ एडवर्टाइजर से ही मिलता है। तो मैं इतना कहूंगा कि आने वाले टाइम में एक फॉर्मेट तो नहीं चलने वाला, मल्टी फॉर्मेट वीडियोज ही लोग कंज्यूम करेंगे और लोग बनाएंगे भी। तो ये बिल्कुल सही टाइम है कि शॉर्ट्स हमें बनाते रहना चाहिए। शॉर्ट्स पे अब आपको देखना है कि आप एक चैनल पे दोनों बनाना चाहते हैं या अलग-अलग चैनल पे बनाना चाहते हैं, बट नुकसान कुछ भी नहीं है। लेकिन हाँ, अगर आपको लगता है कि यार शॉर्ट्स बनाने में उतनी मेहनत लग रही है, इतनी लॉन्ग में लग रही है, तो भैया एक YouTube का बहुत अच्छा फीचर है, आप उसको यूज कर सकते हैं। जैसे आप Long Video बनाते हैं उसमें से क्लिप का ऑप्शन आता है, वो ऑटोमेटिकली उसको शॉर्ट्स बना देता है। तो जो उसमें इंटरेस्टिंग पार्ट है उसका आप शॉर्ट्स बना दीजिए, वो काफी ईजी है। खुद की Long Video से ही आप शॉर्ट्स क्रिएट हो जाएगा ऑटोमेटिक, और ऐसे आपका शॉर्ट्स भी बन जाएगा और लॉन्ग भी बन जाएगा। सोचो आने वाले टाइम में एडवर्टाइजर दोनों जगह आएंगे तो दोनों जगह से पैसा आएगा, दोनों को हम मोनेटाइज कर पाएंगे, दोनों पे हमें सुपर थैंक्स वगैरह मिल सकते हैं। और हमारे पास एक चीज होगी कि हम मल्टी फॉर्मेट में कंटेंट बनाते हैं, तो जब कोई एडवर्टाइजर स्पॉन्सर लेके आएगा तो हम उसको कह सकते हैं कि भाई मेरे पास दोनों फॉर्मेट है, तो यहां पे हमें बेनिफिट मिलेगा। तो थोड़ा सा फ्यूचर का सोचिए और दोनों फॉर्मेट पे काम कीजिए, कोई भी फॉर्मेट बेकार यहां पे नहीं है। ये हमें गूगल की जो हमारी मीटिंग्स थी वहां पे बताया गया था और मैंने इंफॉर्मेशन आप तक पहुंचा दी। अगर आपको वीडियो पसंद आई, वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए, चैनल पे पहली बार है सब्सक्राइब करने के साथ नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल पे क्लिक करें। इसी तरह का वीडियोस मैं आपके लिए बनाता रहता हूं। चलिए मिलता है अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।